अगर आपकी औरत आपके सिवा किसी और मर्द से ठुकवाती है तो साम को ठुकाई करने से पहले इस दवाई को खा लेना आपकी औरत आपके सिवा किसी गैर मर्द को नजर उठा कर भी नहीं देखेगी जो लोग इस दवाई को खा कर अपनी औरत की ठुकाई नहीं करते उनकी औरत हमेशा किसी ना किसी ठुकाई वाले मर्द कोई तलास में रहती है क्योंकि जब किसी औरत का पानी नहीं जड़ता तब औरत किसी ना किसी मर्द को ढूरती है जो उसका पानी ज़ाड सके अगर आप इस दवाई का सही तरीके से इस्तमाल कर लेते हैं तो आप दुनिया की किसी भी लड़की का किसी भी औरत का पानी आसानी से जार देंगे और आपका बीर ये जल्दी नहीं जड़ेगा तो चलिए अपने बीर को गाढ़ा करके ज़्यादा से ज़्यादा देर तक ठुकाई कैसे की जाती है चलिए जाने इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पेज को फॉलो कर लें अगर आप अपनी औरत की ठुकाई करने से पहले ही जड़ जाते हैं कई सारे लोग ऐसे भी हैं जिनका घुसा कर दो से तीन बार अंदर बाहर करते ही भी ये निकल जाता है वैसे लोगों के लिए यह दवाई अमरित के समान है अगर आप अपनी औरत की ठुकाई करके पानी जारना चाहते हैं तो आपको सबसे पहली चीज जीरा लेना होगा आप हमारे हाथों में जो चीज है यही है जीरा जीरे को आपको लेना है पचीस ग्राम की मातरा में 25 ग्राम की मातरा में जीरा पीस कर पाउडर कर लें और 25 ग्राम की मातरा में आपको लेना है दोस्तों सफेद मुसली दोनों को बराबर मातरा में कूट कर पीस कर पाउडर कर लेना है पाउडर करके आपको तवे पर हलका हलका इसे भुनना है ध्यान रखें कि यह जलने ना पाए हलका हलका भून करके आपको इसे किसी कांच के बोतल में या कांच के डिब्बी में भरकर रखना है प्रतिदिन साम के समय एक गलास पानी लेना है उसमें आपको आधा चम्मच की मातरा में सफेद मुसली का पाउडर आधा चम्मच की मातरा में जीरे का पाउडर और आधा चम्मच की मातरा में उसमें आपको काला नमक डाल करके घोल करके इसे पी लेना है इसे पीते ही आपके बीर्यकोद मलाई की तरह तुरंत गाढ़ा करके जमा देगा और आपके link में तुरंट blood circulation तेज कर देगा जिससे आपका link तुरंट tight हो जाएगा और जब आप अपनी औरत के अंदर घुसा कर ठुकाई करेंगे तो वह discharge होने के बजाए और भी charge होता रहेगा और अप जब तक आपकी औरत का पानी जाड़ेगा नहीं तब तक उसमें से भी ये निकलेगा नहीं बाइ बाइ फ्रेंड